हलो दोस्तों, आयरवेद में आम शब्ड का बहुत उप्योग आपने सुना होगा है हाँ दोस्तों, यही आम शब्ड यानि के आम शरीर मौत्पन होने वाली ज्यादा दर बीमारियों में कारण होता है इसके बारे में आचर बागवट ने बूला है पूश्मणो अल्प वलक्वेन, दातू माद्दम पाचितम, दुस्त आमाशय गतन, रश मामं प्रचक्षते अरताथ, जब हमारी जट्रागनी कमजोर पड़ जाती है जट्रागनी के कमजोर होने की वहे से हमारे अन्न का पाचन सही तरीके से नहीं होपाता है जिससे जो रश दातू बनती है, वह अपक को अवस्था में प्राप्त होती है और ये अन्डाइजेस्ट फूद मटेरियल ही फ्यूचर में आम की संग्या कहलाता है और जब यह अन्डाइजेस्ट फूद मटेरियल आगे बढ़ता है तो हमारी इंटेस्टाइन के थूद एब्सॉर्ब होकर यह बलड में सर्कुलेशन में आजाता है और यही बलड सर्कुलेशन में आने के बाद सेल्स में हो रही मेटाबॉलिज में एंटर करता है और यही cellular metabolism के लेवल पर जो free radicals उत्पन होते हैं जो सरीर के लिए खानी का रख होते हैं उनको neutralize नहीं कर पाता और यह है cellular metabolism को भी दीमा कर देता है जिससे cells healthy नहीं वन पाती हैं यह यूँ कहें आयरवेद के धातु निर्मान करम के तहट रश, रक्त, माश, मेद, अस्थी, मच, शुक, सातों धातुएं यानि कि 7 systems of 40 सही तरीके से नहीं बन पाती हैं क्यूंकि रश धातु जब सही तरीके से नहीं बनती जिसकी वएसे बहुत सारी diseases होती हैं तो रश धातु से रक्त धातु का सही तरीके से नहीं बन पाना हो पाता है जिसका पीछे कुस्ट, बिशर्प, यानि एरेसिपेल्स, लेप्रोसी, टोवर्कलोसिज, काफी diseases उत्पन होती हैं तो दोस्तों इस आम को बनने से हमें रोकना है तो कि यही आम यदि जॉइंट में चला जाता है तो वहाँ पर गाउट, आर्थराइटिट पैदा करता है यही आम यदि हर्ट में चला जाता है तो इर्लमेटिक हर्टिट रिसीज पैदा करता है यही आम यदि आखों में या सिर में चला जाता है तो सिर से संबंद या नेटर संबंद व्यादियों को उत्पन करता है जिस जगह यह आम जाता है उस उस जगह पर यह व्यादियों को उत्पन करता है इससे बचने का एक उपाय है, यदि हम अपनी जाठरागनी को तेज करने के लिए, यानि अपनी डायशिय सिस्टम को तेज करने के लिए कुछ आयरवीदिक वौजदियां, जिसमें ऐसे सरबसरिस्ट वौजदियों में तरफला, तरकटू, ये कही गई हैं, तरकटू वनाने के लिए सौट, काली मिर्च और पिपल, ये तीनों को सम्मात्रा में पेश गर, एक एक चमर, सुबेश शाम, यदि हम ने, तो हमारी चाठरागनी तीब रोती है, और हमें अपने पेट को साफ करने के लिए कुछ वरीचक होस्दियों का भी सेवन, रात में गुनगुने जल पसंदाया होगा ये वीडियो पसंदाया हो तो लाइक और शेयर करना ना बूलेगा थेंक्यू